नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 27 इयर्स है और ये पाम थोड़ा सा संघर्ष वाला है। कहीं ना कहीं छोटी मोटी रुकावटें कंटिन्यू इनके जीवन में चल रही है, चाहे राहु रेखा हो, माइंड लाइन पर yav sign हो, ये जुपिटर माउंट डिस्टर्ब हो, कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस है इनके पाम में। अब इस पाम को देखें तो यहाँ पर एक सीधी धनुषाकार शेप बन रहा है। ऐसे लोग समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। ये पाम स्क्वेरिश पाम है, व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होती है और सेकंड फैलेंज मध्यम होता है तो व्यक्ति जहाँ लॉजिक जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ करता है, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहता है। उंगलियाँ छोटी है तो फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो ऐसे लोग हिम्मती होते हैं। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। ये एक सबसे बड़ी खासियत होती है और जीवन का आनंद लेते हैं ये लोग। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में कहीं ना कहीं व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब इस हाथ में ये जुपिटर माउंट इतना शनि पर्वत की ओर झुक रहा है तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक समस्या हमेशा जीवन भर परेशान करती है, जीवन भर। मैं इसका उपाय दे दूंगा। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखें तो खड़ी लाइनें हैं, एक प्लस पॉइंट है और बहुत सारी खड़ी लाइनें। जब ये कंडीशन होती है तो व्यक्ति सुंदर होता है, वाणी उसकी बहुत साफ होती है, शहद की तरह होती है, गुड लुकिंग होता है, यानी सुंदरता भी होती है व्यक्ति में, और बिजनेस माइंडेड भी होता है। तो ये सारा प्लस पॉइंट इनको जीवन में प्राप्त होता है। अब जिस तरह का और एक, हाँ, यहाँ एपेक्स साइन भी बन रही है, तो ऐसे लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे शुभ साइन होने का संकेत अवश्य दिख रहा है, पर बहुत सारे फोटोग्राफ आपने भेजे पर एक में भी स्पष्टता नहीं आई। एक यहाँ पर दिख रही है। ये जब होती है तो व्यक्ति का परिवार पैसे वाला बनता है। जैसे ही आपने जन्म लिया होगा पैसे वाला बनता है। अब ये साइन होगी तो राहु रेखा होने के बावजूद भी बहुत ज़्यादा तकलीफें नहीं आती। हाँ, माइंड लाइन पर yav sign है, उस पीरियड में आपको काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा।
पर राहु रेखा बहुत ज़्यादा अगर यहाँ पर फिश साइन होगी तो परेशानी नहीं देती। और जिस व्यक्ति ने ये पाम भेजा, मैंने उनको पूछा भी था क्या इनके जीवन में संपन्नता है, मुझे कहीं ना कहीं एहसास हो रहा है, आपके बहुत सारे फोटोग्राफ आए, उसमें कहीं ना कहीं एहसास हो रहा है कि ये साइन आपके हाथ में है, पर हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी से कह सकूं ऐसा एक भी फोटोग्राफ आपकी तरफ से मुझे मिला नहीं है। पर आप अपने लेवल में ट्राई करना, मुझे यहाँ पर पूरा चांसेस दिख रहा है, यहाँ पर पूरा चांसेस। और जब पहला और सेकंड फोटोग्राफ भेजा था उसी समय मैंने जिस व्यक्तियों ने आपका ये पाम भेजा उनको मैंने पूछा था और इन्होंने इसका हामी भी भरा है। और ये हंड्रेड परसेंट मुझे ऐसा लगता है कि आपके यहाँ पर होगी ज़रूर, और ये होगी तो राहु रेखाओं से डरने की ज़रूरत नहीं। हाँ, माइंड लाइन पर जब yav sign आएगी तो डरने की ज़रूरत है, उसके अलावा कहीं पर भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। कहीं ना कहीं इस पार्ट में छोटी या मध्यम टाइप की दिख जरूर रही है। इस फोटोग्राफ में भी आभास हो रहा है। आपने अच्छी खासी मेहनत की, मैं आपको कोई दोष नहीं दे रहा हूं, पर बहुत बार हमारी कोशिशें सफलता नहीं दिलाती। आपने इंक भी लगाई, सब कुछ किया, मैं आपको कोई दोष नहीं दे रहा हूं, पर मैंने जो सेंटर बताया उस सेंटर पर आप अपने लेवल पर भी ट्राई करके देखना, आपको दिख जाएगी ये। और ये रही तो आपके जन्म के बाद आप हंड्रेड परसेंट आपका परिवार अच्छा खासा संपन्न बना होगा, अच्छा खासा। दूसरी एक खासियत, मुझे कहीं ना कहीं यहाँ पर भी मैंने एक दो फोटोग्राफ में यहाँ पर भी एक छोटी सी फिश साइन, अगर इस पीरियड में आप एनर्जी लगाओगे, नो डाउट yav sign पूरी होने के बाद तो हो सकता अगर ये साइन और ये साइन रही तो sarkari job लगने के भी चांसेस और बड़े स्तर की sarkari job लगने के चांसेस है। मैंने यहाँ पर तो क्लियर कट फोटोग्राफ में शो हो रही है इस पार्ट में, तो यहाँ तो मैं हंड्रेड परसेंट हूँ, बहुत सारे फोटोग्राफ में दिख रही है। जो मैंने सिलेक्ट किया उसमें हो सकता है साफ साफ न दिखती हो, पर इस पीरियड में दिख रही है। तो ऐसे लोगों को बड़े स्तर की sarkari job भी लगती है।
और साथ में यहाँ पर भी चाहिए। और शनि पर्वत पर सूर्य पर्वत पर कोई स्ट्रॉन्ग साइन नहीं है, यानी स्ट्रॉन्ग रेखा नहीं है, तो व्यक्ति को बेसिक सफलता जीवन में आसानी से प्राप्त होती है। शनि पर्वत देखे तो एक दो लाइनें इस तरह से चल रही है, एक लाइन ये, एक लाइन ये, ये तीन चार तरह का लाभ देती है। पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, प्लस ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। और चौथा लाभ, जो भी कार्य करता है व्यक्ति बड़े स्तर का करता है और जॉब भी करेगा तो बड़े स्थान पर पहुंचता है। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। और हो न हो थोड़ा सा सुबह उठने में आपको तकलीफ होती होगी, अच्छा नहीं लगता होगा आपको। जुपिटर माउंट आपका चाहिए वैसा नहीं है जिस तरह का होना चाहिए। हाँ, साथ में अगर sarkari job की चाहत होगी तो यहाँ कहीं ना कहीं ट्रायंगल भी छोटा बड़ा होना जरूरी है, ये भी आप नोट करना। अब ये जुपिटर माउंट व्यक्ति को पारिवारिक और सांसारिक समस्या देता है, जो मैंने पहले भी बताया, इसका मैं उपाय दे दूंगा, क्योंकि इस तरह का जुपिटर माउंट बहुत डिस्टर्बेंस देता है। आप जब पैसा कमाने लगोगे उस समय भी परिवार में दुनिया भर का खर्च करोगे और सुनना पड़ेगा आपने परिवार के लिए किया क्या, ये तो आपका फर्ज था। तो ये आप बात नोट रखना। अब अंदरूनी मंगल देखे तो काफ़ी अच्छा है, तो शरीर में ऊर्जा काफ़ी अच्छी होती है व्यक्ति में। बाकी ऐसा कोई माइनस पॉइंट नहीं है आपके अंदरूनी मंगल पर। बाहरी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलोगे तो एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। चंद्र पर्वत अच्छा है, इसके कारण आपको घूमने के अवसर मिलेंगे विदेश में भी। सेकंड, आपका परचेसिंग पावर होता है वो पावरफुल होता है। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं भाती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है। ये सारा एडवांटेज व्यक्ति को मिलता है। और आपके हाथ में मनी ट्रायंगल है, मध्यम टाइप का, बहुत बड़ा नहीं, पर वो जो साइन मैं बता रहा हूँ वो होगी तो कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। फिर मनी ट्रायंगल न भी हो तो भी चलता है, पर मनी ट्रायंगल है तो कहीं ना कहीं संपत्ति आप जमा कर लोगे। अब शुक्र पर्वत देखे तो ना खराब है ना अच्छा है, मध्यम टाइप का है। और एक दो लग्जरी लाइनें हैं, ये आपको लग्जरियस जीवन देती रहेगी। और यहाँ पर जो फोर्क बनता है, ऐसे लोगों को जीवन में यात्राएं भी भरपूर करनी पड़ती है।
अब आपके हृदय रेखा पर चले तो हृदय रेखा कंप्लीट यहाँ से स्टार्ट हो रही है। अभी एकदम उद्गम स्थान तो पता नहीं, पर ये जुपिटर माउंट से टच होकर चल रही है। तो ऐसे लोग भरोसे लायक इंसान होते हैं। और बाकी की बहुत सारी रेखाएँ नीचे की तरफ जा रही है, मित्रों को या सगे संबंधियों को हेल्प करोगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये सीधी लाइन चलकर अप टू एंड तक जा रही है और एक दो लाइनें नीचे चल रही है, ये माँ बाप का सेवा करने वालों के हाथ में होती है। एक दो फ्लट लाइन भी है, तो व्यक्ति दुखी भी होगा तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब माइंड लाइन और जीवन रेखा देखें तो दोनों के बीच में गैप है। जब ये गैप होता है तो व्यक्ति जिद्दी होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता। पर सबसे बड़ी खासियत होती है, ये कभी अपनी जिम्मेदारियों से दूर नहीं भागते, ये भी इनमें खासियत होती है। और जुपिटर से स्टार्ट हो रही है, इस तरह की जुपिटर से स्टार्ट होने वाली माइंड लाइन व्यक्ति को महत्वाकांक्षी बनाती है और महत्वाकांक्षा पूरी भी करती है। अब आपके हाथ में एक yav sign है, मैंने एक एज निकाल के रखी है, लगभग 26 से लेकर 32 साल तक ये yav sign आपके हाथ में है। ये yav sign व्यक्ति को दो तरह का टेंस देती है, सामाजिक और आर्थिक दोनों। इसमें कई बार हमें यानी नाम खराब होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं, कहीं ना कहीं हमारी इज्जत भी दाव पर लगती है जब इस तरह की yav sign होती है। तो, तो यहाँ पर भी ये केयर करना, अगर इस तरह की सिचुएशन हो तो मौन रहना। आप 32 तक अपने जीवन में काफ़ी मौन रह के रहना, यानी कोई एग्रेशन दिखाना नहीं, नॉर्मल कोई इन्वेस्टमेंट करना नहीं, नहीं तो लॉस में जाएगा। खुद काम करने जाओगे सारा लॉस में जाएगा। हो सकता है मैंने 32 गिना, 31 में ही पूरी होती हो, क्योंकि पामिस्ट्री है, एक साल प्लस माइनस गिन कर चलना। तो ये पर आपको अच्छा खासा परेशान करेगी। हाँ, अगर ओपन होगी तो जीवन में प्रेशर बनेगा, प्रेशर बना रहेगा, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं। पर इस पीरियड में जरूर आप sarkari job की ट्राई जरूर करना, 30 के आसपास, 30-32 के पीरियड में आप जरूर ट्राई करना, अच्छी खासी सफलता मिलने के चांसेस है। पर शर्त यह है, यहाँ पर भी फिश साइन होनी चाहिए, यहाँ कहीं ना कहीं ट्रायंगल जुपिटर माउंट पर होना चाहिए। बाकी की रेखा जा रही है तो ये प्लस पॉइंट तो है।
उसके बाद माइंड लाइन सीधी चली और जिसके हाथ में इस तरह से फोर्क बनता है, ऐसे लोगों को लिखाई भी अच्छी होती है, लिखाने की कला अच्छी पाई जाती है, ऐसा देखा गया है। और आप कई लोगों को तो किताबें भी छपती है, ये भी देखा गया है। और कहीं ना कहीं माइंड लाइन आपकी बुध पर्वत की ओर देख रही है तो पैसा कमाने में कोई ना कोई कला तो आपके पास आएगी जरूर, जो पैसा खींच कर लाएगी। अब जीवन रेखा पर देखें तो जीवन रेखा पर भी लगभग 21 के आसपास से ही आपको राहु रेखाएँ काट रही है। 21 में काट रही है, 24 में काट रही है, 26 में काट रही है, 27 में काट रही है, 29 में काट रही है, 32 में काट रही है, 34 में काट रही है और 36 में भी काट रही है और 37 के आसपास बहुत बड़ा ऑफशूट है। उसके बाद 38 में काट रही है। तो ये कंटिन्यू राहु रेखा काट रही है। जब राहु रेखा काटती है तो ये भी पढ़ाई की तरफ से हमें, अगर आप पढ़ाई करते होंगे तो आपको रुकावटें फील होती होगी। इसी पीरियड में आपको इस तरह की कोई ना कोई रुकावटें फील की होगी आपने। तो ये रेखाएँ भी है, पर इससे डरिए मत, आप अपना कार्य चालू रखिए। उसके बाद 39 के बाद 44 में है एक और 45 के आसपास एक ऑफशूट भी है। ये एक 44 के आसपास है, एक 45 में ऑफशूट है और एक ऑफशूट 43 के आसपास भी है। तो कोई ना कोई सफलता भी आपको जीवन में प्राप्त होगी और जीवन रेखा अच्छी खासी चलकर यहाँ फोर्क का निर्माण कर रही है, तो यात्राएँ भी आपके जीवन में अच्छी खासी रहेगी। अब आपकी धन रेखा को भी देखें और ये राहु रेखाओं को मैं आपको एक सलाह देता हूँ, आप स्ट्रीट डॉगों को खाना खिलाना चालू कर दें तो काफ़ी राहत आपको फील होगी। पर ये yav sign अगर होगी तो 100% आपको पेन उठाना पड़ेगा। और ये yav sign मैंने आपके बहुत सारे फोटोग्राफ में देखी भी है, ये 99.99% है yav sign. इस पीरियड में कोई रिस्क नहीं लेना, नहीं तो घाटे में रहोगे आप। और यहाँ पर देखें तो ये कट एक लगभग 24 के आसपास है, एक 26 के आसपास है, कोई ना कोई खर्चा आया होगा आपको। एक छोटा सा कट 30 के आसपास है। अब धन रेखा के लिए आपका एक और फोटोग्राफ है, उसको हम देखते हैं।
यहाँ पर एक कट थर्टी एट के आसपास है, एक फोर्टी के आसपास है, एक फोर्टी टू के आसपास है, एक फोर्टी सिक्स के आसपास है। ये सारी इन्वेस्टमेंट की लाइन है। और कंटिन्यू तो कंटिन्यू है, जीवन में संघर्ष भी रहेगा, नहीं रहेगा ऐसा नहीं, पर यहाँ पर अगर ये साइन जो मैंने मेंशन की ये रही तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं आपको रहेगी। और सेकंड चीज़ आपके yav sign है तो yav sign आपको बत्तीस इकतीस तक तो परेशान करेगी, कोई भी काम फतेह होने नहीं देगी। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।